तुम्हारे साथ फैज़ मोहम्मद हैं जो उसामा के बड़े भाई हैं। उसामा जो अब्दुल हमीद के दामाद हैं और जिनको परिवार का ये दावा है कि पुलिस ने उनको कुछ दिनों से अपनी हिरासत में रखा है, पर वो कहाँ इस बात की उनको जानकारी नहीं है। फैज़ भाई, आपको क्या जानकारी है इस पूरी घटना के बारे में? तेरह तारीख की जो घटना हुई, या आप कब यहाँ आए, क्या चीज़ें आपको जानकारी मिली?
देखिए, जब तेरह तारीख को घटना हुई तो मेरे भाई ने हमको फ़ोन किया, मैं दिल्ली में था।
उसामा ने।
उसामा ने हमको फ़ोन किया, मैं दिल्ली में था। उसने कहा, भाई ऐसी ऐसी बात हो गई है, मेरे ससुराल में दंगा या फसाद या झगड़ा हो गया है मूर्ति विसर्जन के दौरान। तो हमने ठीक है, वहाँ हुआ, तुम इतना क्यों परेशान हो रहे हो? तो उसने डर के मारे उसने कहा, ठीक है भाई, हम रखते हैं फ़ोन। फिर हमने कहा अच्छा ठीक है, मैं अभी निकलता हूँ तत्काल दिल्ली से, हमारे पास सारी एविडेंस है, टिकट है। मैं दिल्ली से उसी टाइम निकला, जो हमने परचेज़ की अपने दुकान के सामान और टिकट वगैरह, जिस होटल में मैं रुका लखनऊ में, उसका भी मेरे पास एडवांस है।
एविडेंस किस चीज़ का? अच्छा
और दूसरी बात ये है कि जब मैं रास्ते में था लखनऊ से बहराइच के दरमियान कम बीस किलोमीटर पहले, हमें यह खबर आई कि जो है उसामा को एसटीएफ वाले ने घर से उठा लिया है।
मतलब घटना के दूसरे दिन चौदह तारीख।
चौदह तारीख के वही लगभग तीन तीन बजे के दरमियान की बात है यह, दोपहर में एसटीएफ की टीम आई थी और उसामा की जाँच पड़ताल की, उनकी उसामा घर कौन सा है। तो भाई ऐसा तो था नहीं कि उसका कोई क्राइम रिकॉर्ड रहा हो कि कोई छुपाता या ना बताता। तो जो नीचे खड़े हुए थे हमारे मोहल्ले वाले, तो बताया कि घर इनका यही है। तो एसटीएफ टीम ने दरवाजे पे नॉक किया। मेरे भाई जो छोटा कज़न है मेरा शाहिद, वो निकला तो उसने बताया कि वो दरवाज़ा खोला। फिर उसने बाद उसामा निकले, फिर एसटीएफ टीम ने उनको पकड़ा कि आप उसामा है? तो कहा हाँ जी बताइए। तो कहें ठीक है, घर की जांच वाँच कराइए। घर के लेके ऊपर से नीचे तक पूरा तीनों दोनों फ्लोर उनको जो है दिखाया। तो उसके बाद वो कहें ठीक है, हमारे ये पिताजी हैं, इनका ऑपरेशन हुआ है और बहुत माजूर है। उन्होंने कहा कि मेरे बेटे को क्यों लिए जा रहे हैं आप, इस घटना जब उसका कोई लेन देन ही नहीं है। तो उन्होंने कहा कोई बात नहीं, कुछ बस थोड़ी सी कोई प्रक्रिया है, कोई डॉक्यूमेंट्स है, उस पर सिग्नेचर करानी है, अभी शाम तक बच्चे आ जाएंगे। और चौदह तारीख से अट्ठारह तारीख सर हो गई, अभी तक उनका कोई भी पता नहीं चल रहा है। मैं कई जगह से प्रयास कर चुका हूँ, कोई पता नहीं चल रहा। बेगुनाहों को एसटीएफ की जो टीम आई थी ले गई, उनका पता नहीं चल रहा है। मैं सिर्फ यही चाहता हूँ कि चीफ मिनिस्टर साहब और बहराइच प्रशासन जो इस चीज़ को देख रही है और एसटीएफ चीफ जो हैं मेरे बेगुनाह भाई हैं जो, और बेकसूर जो घर में अपने आराम कर रहे थे काम करने के बाद, उनको लेके किस वजह से लेके ये भी नहीं पता चल पा रहा है वजह क्या है।
तो आपको क्या लगता है इसके पीछे कोई मंशा आपको समझ में आ रही है?
इसके पीछे हमको मंशा ही लग रहा है कि कहीं ना कहीं बेगुनाहों को एक झूठी कहानी में फंसा करके उनको, उन बेगुनाहों को उनकी लाइफ या उनकी जो है बर्बाद ना किया जाए, झूठे मुकदमे उस पर डाले ना जाए। मेरा कहने का मतलब ये है, क्योंकि
आप किस तरीके से न्याय की गुहार लगाएंगे सीएम से?
मैं न्याय न्याय की गुहार इस वजह से लगा, मैं चीफ मिनिस्टर साहब से कहना चाहता हूँ कि मेरा भाई दोस्त मोहम्मद उर्फ उसामा और मेरा भाई शाहिद जो बलरामपुर का रहने वाला यहाँ काम करता था पाँच सात हज़ार महीने पे, अब बताइए उसकी क्या गुनाह किया उसको ले गए, अभी तो उसका पता नहीं चल रहा कहाँ पे है। मैं कई जगह गया हूँ, कुछ पता नहीं चल पा रहा है कहाँ है।
हम ये चाहते हैं, हम न्याय ये चाहते हैं कि उन बेगुनाहों को रिहा किया जाए, क्योंकि इस केस से उनका कोई लेना देना नहीं है।
बिल्कुल, तो आप उसामा के बड़े भाई को सुन रहे थे। उनका कहना है कि उनके भाई को चौदह तारीख से एसटीएफ ने उठाया है और अभी वो कहाँ हैं उनको इस बात की कोई जानकारी नहीं है। वो सीएम से भी गुहार लगा रहे हैं कि इस पूरे प्रकरण में न्याय किया जाए और उनके भाई जो बेगुनाह हैं उनको छोड़ा जाए। वीडियो जर्नलिस्ट प्रेम सिंह के साथ विवेक राय, ABP news, Bahraich.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।